Corona में सड़कों पर यातायात कम थी, लेकिन जैसे ही लॉकडाउन हटा दिया गया, शहर के सड़कों पर एक्सीडेंट में इजाफा हो रहा है। जी हां, ऐसी ही एक घटना उत्तर nagpur के पावर ग्रिड चौक पर हुई, जिसमें एक ट्रक बेकाबू होते ही तीन सब्जी विक्रेता बुरी तरह से घायल हुए। इलाज के लिए जरीपटका के अस्पताल में घायलों को भर्ती किया गया है। कपिल नगर पुलिस आगे की जांच कर रही है। corona संक्रमण तेजी से बढ़ रहा था, इस बात को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार ने मनपा प्रशासन, जिला प्रशासन को लॉकडाउन लगाने के आदेश दिए थे, जिसके चलते पूरे शहर में सन्नाटा सा छाया हुआ था। सड़कें वीरान थी, कोई भी वाहन सड़कों पर नहीं दिखाई दे रहा था, जिससे एक्सीडेंट में काफी कमी आई थी। लेकिन जब से लॉकडाउन हटा, तब से सड़कों पर वाहन चलाने वाले तेज गति से वाहन चला रहे हैं, जिससे एक्सीडेंट भी हो रहे हैं। जी हाँ, ये घटना कपिल नगर पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले पावर ग्रिड चौक की है, जहां पर दो बाइक सवार तेजी से वाहन चला रहे थे, तो वही एक ट्रक उनके पीछे से आ रहा था। दोपहिया वाहन चालक बिंदास मदहोश में बाइक चला रहे थे। दो दोपहिया वाहन पर छह लोग बैठे थे। ट्रक की चपेट में आते देख ट्रक चालक उन बाइक सवार छह लोगों की जान बचाने के लिए अपना ट्रक रोड किनारे फुटपाथ पर चढ़ा दिया और इसी फुटपाथ पर कुछ सब्जी विक्रेता सब्जी बेच रहे थे। ट्रक अनियंत्रित हुआ और तीन सब्जी बेचने वाले दुकानदार इसके चपेट में आए, जिससे तीन सब्जी विक्रेता बुरी तरह से घायल हुए। घटनास्थल पर कपिल नगर पुलिस पहुंची। तीनों घायलों को जरीपटका के एक अस्पताल में भर्ती किया गया। कपिल नगर पुलिस आगे की जांच कर रही है। कपिल नगर पुलिस थाने से कैमरा पर्सन वीरेंद्र खोबरागड़े के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS nagpur.